हेला दोस्त्तो स्वागत है आपका concีp कर देते हो यानि टान देते हो या फिर इस वीडियो को छोड़कर चले जाते हो सायटाब कहीं न कहीं गलती कर रहे हепist क्योंकि इस वीडियो में आप लोग ऐसा चीज बताने वाला हूं आप लोगो helpful भी मिलेगा या फिर आप ऐसे गलती करते हो तो आप कभी नहीं करोगे ऐसे गलती या फिर नहीं भी करते हो तो कभी-कभी ऐसा हो जाता है चलो यार यार बिगड़ गया आप मैं ऐसे कर देता हूं तो चलेगा तो यह भी नहीं करोगे कि इस वीडियो में आप ल टूइलेट नीचे गिर जाता है। तो तूटना लाज मी है, कोई बैठते है तो नीचे गरता है तो लाजमी है तूटना, लेकिन उसके साथ बैठते हैं तो उसको बहुत ज्यादा नुकसान भी हो सकता है उसका बधन में, क्योंकि टूटने के बाद, और ब्लेट और तलूव यह हो देखिए एक कॉमोड का होलिय मैं आप लोग को दिखाऊंगा फिर आप लोग को step to step कुछ बताऊंगा और आप लोग को समझ में आ जाएगा यह जो कॉमोड है आप लोग को मैं बता देता हूं यह कॉमोड आप लोग ज्यादा घबराईए मत ऐसे भी ज्यादा रिक्स जाए कॉमोड कि बठाने का system भी होता है यह कॉमड आटमेडिकली घी रहा है यह कॉमोड में इस टाइम यूँच नहीं कर रहे थे सामके टाइम में कॉमोड कि कंपोर्ट का तोड़ा किल्यादा था 40 से लेकर 50 किलो था कोला कंपानी का कोमोड है तो इसके वज़ासे वो गिर गया थोड़ा मिश्टेक के वज़ासे तो देखे उसके बाद फिर बताता हूँ आप लोगों क्या क्या सिस्टम करना चाहिए दोस्तो इस टोईलेट को देख लिज़े यह टोईलेट उपर से बिल्कुल अच्छा दिख रहा है कोई खराबी नहीं है लेकिन इसका अंदर देख लिज़े ट्रैप जो है ओल्रेडी तूट चुका है यानि कोमोड का हाइट अल्रेडी कम रहता है नीचे से स्रिफ दो इंच रहता है और इसमें कोई बैठे नहीं थे इसके ओजसे श्रिफ दो इंच से भी ट्रैप तूट चुका है और इस रेगबॉल्ट को आप देख लिज़े रेगबॉल्ट जो है पूरा दिवाल से निकल गया है क्यों निकल गया है वो आप लोग को अभी बताता हूं इस रेग तो बहुत सारे लखड़ से करते ते लेकिन और इसा नहीं करना चाहिए अगर बिगड़ जाता है तो आपको समझ में आ गया क्या कोमोट है चाहिए वो कोई भी कोमोट हो आपको ग्रीब से फिटिंग करना है क्योंकि यह जो है यह एल एंग की वाला कोमोट है होके UK वाला क्मोट है लेकिन कोई भी कमोट वो आपको हमसे गgriff देगर प्पिटिंग करना चाहिए आपको देखाता ही है क्या हो आप बात्रूम में धेख लिए वी इस बात्रूम में दो कोमट पहले सफाइद लगा था ये कोमट पहले लगा था जो उसे काट कर निकाल आपको ध्यान से आप देखे, आपको कुछ समझ माएगा जो क्या चीज दिये नहीं, वो है ग्रिप, और इसमें आप लोग एक चीज देख लिए, यह जो है ड्रील भहुत कम किये है, यानि आपका एलकी वाला पाना में, आपका मिनिमाम 16 mm का ड्रील पाना लगता है, लेकिन यह इदर 12 mm का ड्रील करके, हलका सा लकड़ी देकर उसे टाइट कर दिये थे, इसके वज़ए से यह जो है, वाल हैं कमोट निकल गया है, तो हमेशा आप कभी भी लकड़ा देकर काम मत करिए, लकड़ा से आपका जो है, वो बहुत सिच्वेशन बहुत खराप हो जाता है, ह आप क्या इसे कमोट चेक करते हो, जैसे कि मैं अभी कमोट के उपर खड़ा हूँ, जी नहीं, यह गलत तरीका है, डाइरेक्टली अगर आप इसके उपर खड़े हो जाते हो, तो दोस्तों दो चीच आप लोगो बताता हूँ, इदर एक ग्रीप होता है, और एक टाइट करन आप लकड़े डालके अच्छा से टाइट करके उसमें टाइट करते हो, या फिर बहुत जगे में आपका ग्रीप थोड़ा बीगड़ जाता है, और छुपा कर आप लकड़े करते हो, नहीं, ऐसे मत करिए, अगर बीगड़ जाता है, तो आप हार्वेर का दुकान में आपक होगे, ऐसे करोगे, अगर उस टाइम में तूट गया तो क्या होईगा, आपका अपका अपको पाता है, तो कितना टाइट करना चाहिए, कितना ड्रील करना चाहिए, कितना एमेम का पाना होना चाहिए, यह जो आपके लेप्ट साइट में एक वीडियो आ रहा है, इस वीड अगर आप तक चैनल को सब्स्राइब नहीं की हो तो चैनल को सब्स्राइब भी कर लो और वीडियो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी है उदर से भी आप जा कर देख सकते हो और यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताईए और हो सकते तो एक जरू लाइक करिए और फिर मिलने की कोशिस करूँगा आप लोगो के साथ आप लोगो के पास किसी दुसरी टुपिक के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई